कैसा लगा चोरी करने के बाद?
चोरी करने में तो अच्छा लगा, लेकिन बाद में पछतावा हुआ सर।
बाद में पछतावा हुआ, क्यों?
कि गलत काम कर दिया।
ऐसा मिला कितना तुमको चोरी का माल?
मिले तो दस हजार तो
दस हजार। क्या किया दस हजार का?
गरीब लोगों को बांट दिया सर।
गरीब लोग का बांट दिए। अरे कहाँ पे?
गाय कुत्ता जिसको ठंड वंड लगता है अभी, खाली लोगों से पड़े रहते हैं ना, उनको कंबल कंबल जो भी उन्हीं लोगों का पैसा ये सब चीज उसी में लगा।
हाँ। हाँ हाँ। कंबल उम्बल सब बांटे। ऐसा क्या? तो अल्लाह का तुमको कुछ मिला होगा तुमको आशीर्वाद?
और उसी की दुआ है तभी।
तभी बचे हुए हो।
नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो अभी वायरल चल रहा है। छत्तीसगढ़ से ये वीडियो रिकॉर्ड हुआ है। चोरी करके पकड़े जाने के बाद जब इस आदमी से पुलिस ने पूछा चोरी करके कैसे लगा, तो इनका कहना यह है कि चोरी करके मुझे अच्छा तो लगा है लेकिन बाद में पछतावा हुआ। पर बात यह है दोस्तों, इस वीडियो में ये आदमी जो कह रहा है वो सोचने वाली बात है। इन्होंने दस हजार रुपया चोरी किए और वो पैसों से कुछ सामान खरीदे और गरीबों में बांट दिए। अब जहां भी ये वीडियो पोस्ट हुआ था उसके नीचे मुझे काफी पॉजिटिव कमेंट्स देखने को मिला। मतलब इस आदमी के सपोर्ट में काफी लोग कह रहा है सही तो किया है, अमीर लोगों से पैसे चुरा के ये गरीबों में बांट रहा है, इससे अच्छा कोई काम ही नहीं हो सकता। और कुछ लोगों का कहना यह भी है कि सरकार जो है कुछ कर तो नहीं रहा है गरीबों के लिए, कम से कम इन्हें तो करने दो। तो इधर हमें क्या देखने को मिल रहा है, लोगों का फ्रस्ट्रेशन। मतलब एक आदमी चोरी करते हुए पकड़ा गया है, इसके बावजूद उन्होंने वो चोरी किया हुआ सामान से क्या किया ये सुनकर लोग खुश हो रहे हैं, उनके सपोर्ट में आ रहा है। तो हमारे देश में हमेशा एक सवाल उठता है दोस्तों, should rich people help poor people? क्या अमीर लोगों को गरीब लोगों का मदद करना चाहिए, फ्री में पैसे देना चाहिए? वैसे recently released world inequality report के हिसाब से इंडिया का पोजीशन काफी नीचे है। 161 कंट्रीज में से 123 इंडिया का रैंक है। क्या है इनइक्वालिटी रिपोर्ट? इधर इनकम इनइक्वालिटी के बारे में बताया जा रहा है, मतलब इंडिया में वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह है। डाटा मैं आपको बता देता हूं, इंडिया में टोटल वेल्थ जो है उसका 57% टॉप 10% पॉपुलेशन के पास है। मतलब मान लीजिए इंडिया का पॉपुलेशन है 140 करोड़, तो 14 करोड़ लोगों के पास इंडिया का 57% वेल्थ है दोस्तों। और सुनिए, टॉप 1% लोगों के पास इंडिया का 22% वेल्थ है, मतलब 1.4 करोड़ लोगों के पास इंडिया का टोटल वेल्थ का 22% है। इतना इनकम इनइक्वालिटी है दोस्तों इंडिया में। आपने शायद ये कोट सुना होगा that poverty exist not because we can not feed the poor but because we can not satisfy the rich. गरीबी होने का कारण ये नहीं है कि हम गरीबों को खिला नहीं पा रहे हैं, पर हम अमीरों का पेट भर नहीं पा रहे हैं, उन्हें सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे हैं। तो इधर एक सवाल उठता है दोस्तों, अमीर लोग अपने पैसे गरीबों के बीच क्यों नहीं बांट रहा है?
सबसे पहले किसी के साथ पैसा साझा करना एक व्यक्ति की अपनी पसंद है। मैं गरीबों को दिए जाने वाले पैसे के खिलाफ नहीं हूं, फिर भी बता रहा हूं। दूसरा, हर कोई किसी ना किसी रूप में टैक्स दे रहा है, है कि नहीं? आप जितने अमीर होंगे आपको उतना अधिक टैक्स चुकाना होगा। वैसे आपको पता ही होगा इनकम टैक्स रूल्स के हिसाब से जो अमीर लोग हैं, जो टैक्स स्लैब का सबसे ऊपर आता है, उन्हें अपना इनकम का थर्टी परसेंटेज तक इनकम टैक्स देना पड़ता है। तो इन सारे पैसे का उपयोग, बेसिकली टैक्स मनी का उपयोग देश के विकास के लिए यूज किया जा रहा है, है कि नहीं? इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट्स के लिए, सब्सिडी प्रोवाइड करने के लिए, अलग-अलग गवर्नमेंट स्कीम्स के लिए, है कि नहीं? इसलिए किसी ना किसी तरह से अपर क्लास लोगों द्वारा गरीबों की मदद की जा रही है, यह तो हमें मानना पड़ेगा। तो इतना तो क्लियर है दोस्तों, आप जितने अमीर होंगे उतना ज्यादा आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको पहले बताया, करीब थर्टी परसेंट टैक्स आपको देना पड़ेगा और उन पैसों का अच्छा उपयोग हो भी रहा है हमारे देश में। तो अब हम ये डिस्कस करेंगे हम गरीबों की मदद कैसे कर सकते हैं। अब एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको मैं बताता हूं हम किस तरह छोटे-छोटे कंट्रीब्यूशन से गरीबों की मदद कर सकते हैं। मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति महीने में तीस हजार रुपये कमाते हैं, अगर वो अपने वेतन से पाँच सौ रुपया अलग रखने के लिए तैयार है और वो पैसे गरीबों के लिए डोनेट करने के लिए तैयार है, ठीक है, और अनुमान है कि भारत में दो से तीन करोड़ लोग पर मंथ तीस हजार रुपये से अधिक कमाते हैं, इसलिए गरीबों की मदद के लिए लगभग पंद्रह सौ करोड़ रुपए खर्च किए जा सकते हैं। मतलब अगर पाँच सौ रुपये तीस हजार से ऊपर कमाने वाला अलग रखेंगे तो। पर इधर एक इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों, इन पैसों को कौन कलेक्ट करेंगे, कौन ये इंश्योर करेंगे कि गरीबों की मदद के लिए इन पैसों का सदुपयोग हो रहा है या नहीं। और देखिए दोस्तों, हमारे देश में हॉस्पिटल में इलाज कराने में गरीबों को परेशानी होती है। वैसे गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी सारे स्कीम्स ऑलरेडी अवेलेबल है दोस्तों गरीबों की मदद करने के लिए, पर आपको पता है दोस्तों हमारे देश में पॉपुलेशन इतना ज़्यादा है कि कभी-कभी वो भी सफिशिएंट नहीं होता। वैसे हमारे देश में प्राइवेट हॉस्पिटल्स इतने हैं पर वो तो अफोर्डेबल नहीं है गरीब लोगों के लिए, है कि नहीं? एक आउट पेशेंट शीट लेने के लिए पाँच सौ से छह सौ रुपये लेता है, मतलब डॉक्टर को बस दिखाने के लिए पाँच सौ छह सौ रुपये लेते हैं, बाकी ट्रीटमेंट का जो कॉस्ट है वो अलग, दवाइयों का जो कॉस्ट है वो अलग। तो इधर किया क्या जा सकता है दोस्तों? तो गवर्नमेंट की तरफ से या फिर अथॉरिटीज की तरफ से एक मैंडेट लेके आना पड़ेगा कि हर एक डॉक्टर जितने प्राइवेट हॉस्पिटल्स में वगैरह काम करते हैं उन्हें सप्ताह में कम से कम एक घंटा मुफ्त सेवा करना चाहिए गरीबों के लिए। वैसे देखा जाएगा तो गवर्नमेंट की तरफ से ऑलरेडी हेल्थ स्कीम्स अवेलेबल है गरीबों की मदद के लिए, पर जैसे मैंने आपको पहले ही बताया इंडिया में पॉपुलेशन इतना है, गवर्नमेंट अकेला कुछ करने के बारे में सोचेंगे भी ना, वो प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो पाएगा। तो कुछ ना कुछ ऐसे भी करना पड़ेगा ताकि सबका रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो जाए।
तो इसी तरह अलग अलग एक्टिविटीज़ के बारे में हम सोच सकते हैं दोस्तों, जिससे हमारी जीवन में ज़्यादा फर्क ना पड़े, एट द सेम टाइम हम किसी और की मदद के लिए काम भी कर सकते हैं, है कि नहीं? तो दोस्तों फाइनली मुझे व्यक्तिगत रूप से लगता है कि पैसे के अलावा भी एक ऐसी चीज़ है जो गरीब को भी गरीब महसूस कराती है, और वो है भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन। अगर कोई व्यक्ति पैसे से गरीबों की मदद नहीं कर सकता है तो हम कम से कम सम्मान के अलावा कुछ नहीं कर सकते। पर देखिए दोस्तों, अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में ये देखने को मिलता है, जब कोई अमीर के पास कोई गरीब होता है तो वो अजीबो-गरीब हरकतें करते हैं, क्योंकि वो लोग अंतर से, मन से गरीब लोगों को अपने से नीचे समझते हैं, उनके पास पैसे नहीं होने के कारण या फिर स्टेटस नहीं होने के कारण। हमें तो वेस्टर्न कंट्री से सीखना चाहिए दोस्तों, जहां व्यक्ति को प्रायोरिटी दिया जाता है, उसकी नौकरी या उसके पैसे या किसी और चीज़ का नहीं। तो बेसिकली हमें हर एक इंसान का सम्मान करना चाहिए, irrespective of their status, money और रिप्यूटेशन। तो दोस्तों दैट्स इट. अगर इस पर्टिकुलर इंसिडेंट के बारे में बात करें तो आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैं इस चोरी को जस्टिफाई कर रहा हूँ। मैं तो ये बोल रहा था कि जब इस तरह एक वीडियो इंटरनेट में पोस्ट हुआ, उसके नीचे का कमेंट्स पढ़ने के बाद ये समझ में आ रहा था कि लोग कितने फ्रस्ट्रेटेड हैं, लोग कितना चाहते हैं कि अमीर लोग जो है अपने पैसे गरीबों में बांट दे और इंडिया की जो गरीबी है वो पूरा ख़त्म करे, जो नियर फ्यूचर में कभी पॉसिबल है भी नहीं। तो इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है, आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.